स्वास्थ्य संजीवनी के सभी दर्शकों को हमारा नमस्कार। हमारे विशेष लाइव कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं पुष्पेंद्र आर्य और मेरे साथ हैं देश के जाने माने प्राकृतिक योग चिकित्सक श्री अनिल बंसल। ईश्वर ना करे आप या आपके परिवार में कोई भी व्यक्ति कभी भी अस्वस्थ हो या किसी गंभीर बीमारी का शिकार हो, फिर भी जिंदगी है और जिंदगी में कई बार ऐसा होता है कि हमारी तमाम सावधानियों के बावजूद हम बीमार पड़ जाते हैं या कोई ना कोई रोग हमें आन घेरता है। यदि ऐसा है तो ये प्रोग्राम आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है। स्वास्थ्य संजीवनी में आप अनिल बंसल जी से सीधे प्रश्न पूछ सकते हैं। प्रश्न पूछने के दो विकल्प आपके पास हैं। आप हमें टेलीफोन कॉल्स कर सकते हैं हमारे उन नंबर्स पर जो स्क्रीन पर प्रदर्शित किए जा रहे हैं। आप हमें अपना प्रश्न एसएमएस भी कर सकते हैं। एसएमएस का कोड है जे ए बी, स्पेस दीजिए, अपनी बीमारी के बारे में लिखिए। यदि आपने किसी प्रकार की कोई रिपोर्ट्स कराई हैं, कोई टेस्ट्स कराए हैं, उनका उल्लेख भी आप कर सकते हैं। आपका प्रश्न, आपका नाम, आपके शहर का नाम अभी भेज दीजिए 57575 पर। बहुत सारे ऐसे दर्शक हैं जो ईमेल के माध्यम से अपने प्रश्न हम तक पहुंचाना चाहते हैं। उनके लिए ईमेल आईडी है Bansal yoga, B A N S A L Y O G A at the rate Gmail dot com. आपके लिए एक और खुशखबरी है, अनिल बंसल जी ने वैदिक उपचार संस्था की तरफ से आप लोगों के लिए 24 घंटे एक हेल्पलाइन नंबर भी प्रस्तुत किया है। यह नंबर आप नोट कर सकते हैं और अपनी बीमारी के बाबत इस कार्यक्रम के पश्चात या पूर्व भी बात कर सकते हैं। नंबर है zero one one three zero five one nine triple zero, शून्य एक एक तीन शून्य पाँच एक नौ शून्य शून्य शून्य। डॉक्टर साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में।
Thank thank you sir, thank you.
चर्चा शुरू करते हैं, एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, उनको शामिल करते हैं। हेलो,
हाँ गुरु प्रणाम।
प्रणाम, आपका स्वागत है हमारे शो में। आपका नाम जान सकते हैं?
सर हमारा नाम आद्या पांडे है।
जी, क्या प्रश्न पूछना चाहें, कहां से बोल रही हैं आप?
तो फैजाबाद से।
फैजा बताओ,
फैजाबाद से। क्या सवाल है?
सर हमारा हमारे चेहरे पर तिल है।
चेहरे पर तिल है?
चेहरे पर तिल हैं।
देखो अगर बार बार निकलते हैं तो उसका तो इलाज है जी। क्या करना है, धनिया की चटनी बना लेनी है, जो हरा धनिया आप घर में यूज करते हैं हम, उसकी चटनी बना ली और उसकी चटनी अच्छी तरह बिल्कुल महीन पीस कर उसमें नमक मिर्च कुछ ना डालें, उसको चेहरे पर आप रोज़ लगाओगे, जैसे गर्दन में भी तिल निकलने लग जाते हैं, ये भी बिल्कुल तिल निकलने बंद हो जाते हैं। एक तो यही लगा, इसी से आराम पड़ेगा। और रात को गर्म दूध में हल्दी डाल कर पियेंगे, वो भी खून साफ होने लगेगा, तो तिल निकलने बिल्कुल कम होने लग जाते हैं। ये प्रयोग करें। कब से प्रोग्राम देख रहे हो आप हमारा?
सर पिछले हफ्ते से।
पिछले हफ्ते से ही। चलो बहुत अच्छा। तो ये प्रयोग करेंगे तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट आएंगे। हल्दी का दूध पियोगे उससे दर्द वर्द भी खत्म होंगे, बृहस्पति की डिग्री भी उसकी होगी, धन का भी लाभ मिलेगा, क्योंकि आपने अभी से प्रोग्राम देखा तो इसलिए मैं बता देता हूँ। और इसको आप लगातार पीना, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आए। मान लो बवासीर हो तो उसमें munakka भी डाल लेना, डायबिटीज़ हो तो munakka मत डालना, बहुत ही अच्छे रिजल्ट आएंगे जी उसके।
डॉक्टर साहब एक एसएमएस लेते हैं, ये हमें अभी भी मिला है, यह है महाराष्ट्र से, लास्ट डिजिट है डबल सिक्स थ्री नाइन, नाम है सुमन, सुमन जोशी। इन्होंने लिखा है कि इनका, इनके घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और शरीर में सूजन बनी हुई है, क्या करना चाहिए?
देखो सूजन के लिए तो धनिया, जो अक्खा धनिया होता है, रात को दो चम्मच भिगो दें, भिगोने के बाद सुबह उबाल लें, उबलने के बाद जब ये फिफ्टी परसेंट रह जाए तो छान के आप पिए रोज, इससे इससे सूजन बिल्कुल उतरती चली जाएगी। और मान लो शरीर में दर्द भी बना रहता है तो दर्द में रात को दूध में चौथाई चम्मच हल्दी डालकर एक दो munakka और डाल लेंगे तो अच्छा है, अगर डायबिटीज़ ना हो तो। देखो डायबिटीज़ हो तो मीठी चीज़ें कोई भी ना डाले भाई, कई बार बार प्रोग्राम देखते हैं हमारा तो ये करें। तो रात को दूध में हल्दी डाल कर पिएँ और सफ़ेद तिल लें, सफ़ेद तिल रात को भिगो दें चार पाँच चम्मच, सुबह इसे मिक्सी में पीस कर अच्छी तरह और इसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर वो पियेंगे तो दर्दों को भी ख़त्म करेंगे, सूजन भी उतारेंगे, नसों को भी खोलेंगे, कैल्शियम की कमी होगी वो भी पूरी होने लगेगी। और कोई भी फ्रिजर आइटम ना खाएं, तली हुई चीज़ें ना खाएं, चीनी का सख्त परहेज करें, चीनी भूल के भी ना खाएं और साथ में salaaki का जूस पिएं। salaaki का जूस पीने से दर्दों में बहुत अच्छा आराम बढ़ेगा, सूजन भी उतरेगी। तो salaaki का जूस बाज़ार से भी मिल जाए तो वहाँ से ले सकते हैं, नहीं तो फिर कोरियर से संस्था के द्वारा भी मंगा सकते हैं।
हमारे साथ रितु जी जुड़ी हैं रोहतक से। हेलो,
हेलो डॉक्टर
हाँ नमस्कार रितु जी।
नमस्कार सर। सर मुझे ये पता करना था कि मैं काफ़ी महीनों से मेरी उंगलियां जो इनके जॉइंट्स में सूजन भी है और दर्द भी रहता है।
हाँ हाँ,
मैंने डॉक्टर से दवाई भी ली है लेकिन उनसे कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा है।
तो कब से? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं रितु।
हमारे कार्यक्रम कितने समय से आप देख रही हैं रितु जी?
सर मैं ये बीस दिन से लगभग देख रही हूँ और ये हल्दी वाला दूध भी पी रही हूँ सर उसी दिन से लगभग।
कुछ लाभ आपको प्राप्त हुआ उससे?
सर अभी तो ऐसा कुछ खास दिखाई नहीं दे रहा है।
हाँ नहीं, अभी तो बीस ही दिन हुए ना जी।
बीस दिन हुए, हाँ कम।
देखो छः महीने में ये रिजल्ट देने लग जाएगा, यही लें और गर्म पानी में नमक और फिटकरी डाल कर हाथों की सिकाई करें। और कैल्शियम, कैल्शियम तो कम नहीं था आपका, ये और बता दें एक बार। Hello Ritu ji,
हाँ sir. Hello yes sir.
Calcium तो कम नहीं था आपका, जो चेक करा कैल्शियम कम था?
सर वो जो अल्ट्रासाउंड करवाया था उसमें डॉक्टर ने बोला कि जैसे पानी बना हुआ है कुछ ऐसे बता रहे थे।
हाँ तो कोई बात नहीं, एक बार वैसे भी हमारा जो ये नंबर चल रहा है ना तीन three zero five one nine triple zero, तो दिन में लेडीज डॉक्टर से एक बार बात करके फिर एक पूरी रिपोर्ट वो बता देना उसमें, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। नहीं तो ये हल्दी का दूध तो अभी पीते रहो, साथ में salaaki का जूस भी मंगा लो या उसका पूरा सेट मंगा लो, तो अच्छा आराम पड़ने लग जाएगा, क्योंकि इसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा। अगर पानी भरने लगेगा तो एक बार बात करके उनसे एक बार पूरी अपनी डिटेल बता देना जी।
सरिता तिवारी जी हैं अयोध्या से हमारे पास, हमारे साथ जुड़ी हैं। हेलो,
हाँ जी डॉक्टर साहब नमस्ते।
हाँ नमस्कार श्री अजीत, बताएं
जी डॉक्टर साहब हमको पेट में बहुत दिक्कत है।
पेट में कब से प्रोग्राम देखते हो आप भी बताओ जी।
जी डॉक्टर साहब अभी बस तीन चार दिन से यहाँ आए हैं, मायके आए हैं ना तो तो यहीं देखे भैया के यहाँ आए हैं।
तीन चार, चलो कोई बात नहीं, अभी तीन चार दिन से।
तीन चार दिन से शुरू किया।
तो पेट पे एक तो ठंडी पट्टी बांधे, वेट कितना आपका?
नहीं वेट तो नहीं मालूम।
वजन कितना? वो
डॉक्टर साहब ऐसा है कि पेट में कब्ज बना रहता है हमेशा।
कब्ज बना रहता है ना, तो एक तो रात को पाँच सात आठ munakka डालकर दूध में उबाल कर वो पियो, कब्ज को तोड़ेंगे। नाभि पर तेल लगाएं सरसों का रात को सोते वक्त, वो भी कब्ज को तोड़ेंगे। एक तो ये करें। और खरबूजा आजकल बहुत आ रहा है, खरबूजा खाएं, खरबूजा भी कब्ज को तोड़ता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया। दिन में खाएं खरबूजा, खाना खाने से पहले खाएं खरबूजा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। एक तो इसमें जीरो परसेंट कोलेस्ट्रॉल होता है, मतलब कोलेस्ट्रॉल को भी कम करेगा और कब्ज को ये तोड़ देगा। एक तो ये करें। और सुबह अंगूर खाएं अच्छी तरह, नाश्ते में अंगूर का सेवन करें या अंगूर का जूस पी लें, वो कब्ज को तोड़ेगा। और पेट पर ठंडी पट्टी बांध दें, उससे भी बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा, कब्ज टूटेगी। और दिन में छाछ का सेवन हींग जीरा डालकर ये करें। और साथ में वैदिक अमृत मंगा लो आप, वैदिक अमृत कब्ज को तोड़ता ही चला जाता है, तो कब्ज की बीमारी नहीं रहने देगा। वो संस्था से फिर वैदिक अमृत का सेवन कर सकते हैं आप।
जी डॉक्टर साहब, आप बता रहे थे कब्ज में जो भी पेट से संबंधित व्याधियां हैं, परेशानियां हैं, उनमें वैदिक अमृत बहुत ज़्यादा मुफीद रहता है।
हाँ जी, हाँ जी, देखो उसके तो रिजल्ट आ गया, अब तो दुनिया को पता चल गया। हम तो ये कहते हैं भाई पाँच छः महीने लगा तो कब्ज की बीमारी एक दो दिन में नहीं टूटती, ये धीरे धीरे छः महीने ले ही लेती है। तो कब्ज को परमानेंट तोड़ना चाहिए, नहीं तो कब्ज से ही गैस बनेगी, एसिडिटी बनेगी, फिर बवासीर बन जाएगी और हार्ट की तरफ बीमारी आ जाएंगी। हम कहें भी और बीमारियों से बचने के लिए कब्ज को तोड़ना बहुत ज़रूरी है। रात को दूध में पाँच सात munakka डाल कर पियेंगे तो इससे भी कब्ज टूटने लगेगी। नाभि पर तेल लगाने से कब्ज टूटती है, अंगूर का जूस पीने से सुबह सुबह कब्ज टूटती है, मुल्तानी मिट्टी का पेट पर लेप लगाएं उससे भी कब्ज टूटती है, पेट पर ठंडी पट्टी बांधने से भी कब्ज में बहुत अच्छा आराम मिलता है। यानी पेट मुलायम होने लगेगा, जैसे जैसे पेट मुलायम होगा चेहरे पर भी ग्लो आएगा और कब्ज की बीमारी नहीं रहेगी।
एक एसएमएस डॉक्टर साहब हमारे पास आया है मध्य प्रदेश से, इनका नाम है मधु, लास्ट डिजिट है मोबाइल का फोर टू डबल फाइव। कहती हैं इनकी उम्र चौंतीस साल है, वजन है पचहत्तर किलो और वज़न कहती हैं मुझे पचास किलो में वज़न करना चाहती हूँ, मुझे कोई उपाय बताएं, बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, चलने फिरने में भी सांस फूलने लगती है और दिक्कत होती है।
देखो ज़्यादा ही परेशानी है तो पाँच नींबू, चार या पाँच नींबू, कागजी नींबू गर्म पानी में एक में निचोड़ कर पाँच दिन पी लें, फिर बंद कर दें, फिर पाँच दिन पिए, फिर बंद कर दें, फिर एक बार फ़ोन से हमारे से संपर्क कर लें। कोई साइड इफेक्ट हो तो अपना तुरंत बंद कर दें। गर्म पानी में ये पियेंगे, ये तेज़ी से वेट कम कर देंगे तो अगर तेज़ी से करना है। और जो सफ़ेद पेठा होता है इसके, इसका जूस पिए, वो शरीर में एनर्जी देगा और वेट को भी कम करेगा। पेट पर ठंडी पट्टी बांधे, मुल्तानी मिट्टी का लेप लगाएं, ये भी पेट को भी कम करेगा और पेट पर अच्छा। और साथ में वैदिक अमृत का सेवन कर लेंगे तो और अच्छा रिजल्ट आ जाएगा।
चर्चा हमारी बनी हुई है, आप भी बने रहिए। अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।